ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको आठ राशियों की जानकारी दूंगा। सावन मास के महीने में ये आठ राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। भोलेनाथ की कृपा से इनके सभी कार्य सिद्ध होंगे। सावन मास का महीना बहुत ही पवित्र महीना होता है। भगवान शिव का ये प्रिय महीना है। सावन के महीने में जो व्यक्ति भोलेनाथ की नियमित रूप से पूजा करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। सावन मास में की गई पूजा का विशेष महत्व होता है। सावन मास में प्रतिदिन तुलसी माता के सामने दीपक जलाना चाहिए। सुबह और शाम प्रतिदिन श्रावण मास में भगवान का अभिषेक करें, भगवान को धतूरा, बेलपत्र आदि चीजें अर्पण करें। इससे भोलेनाथ खुश होते हैं, प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों की मनोकामना पूरी करते हैं। सावन मास के महीने में गौ माता की पूजा का भी विशेष महत्व होता है। शास्त्रों के हिसाब से कहा गया है कि श्रावण के महीने में प्रतिदिन जो व्यक्ति पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाते हैं, उनकी परिक्रमा करते, दीपक जलाते हैं, भगवान शिव का अभिषेक करते हैं, भगवान शिव को बेलपत्र अर्पण करते हैं, उन व्यक्तियों की सभी मनोकामना पूरी हो जाती है। भोलेनाथ प्रसन्न होकर के सभी कार्य सिद्ध करते हैं। पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, धन प्राप्ति नहीं हो पा रही है, नौकरी नहीं मिल पा रही है, विवाह का योग नहीं बन पा रहा है, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है तो आपको भगवान शिव की पूजा जरूर करनी चाहिए। सुहागन महिलाएं माता पार्वती की पूजा करती हैं, इससे माता पार्वती प्रसन्न होकर के आशीर्वाद देती हैं। धन बढ़ता है, सुख समृद्धि बढ़ती है, हर प्रकार की आ रही व्याधाएं दूर हो जाती हैं। इस सावन मास में आठ राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। आठ राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत अच्छा रहने वाला है। धन के हिसाब से, संतान के हिसाब से सभी कार्यों को सिद्ध बनाएंगे भगवान शिव और साथ ही रुके हुए कार्य भी बनने शुरू हो जाएंगे। कई बार ऐसे योग बनते हैं जो बहुत ही शुभ माने जाते हैं। अगर इन योगों में आप साथ उपाय भी करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। सबसे पहली जो राशि है वह है mesh Rashi. mesh Rashi के अंदर जो है बहुत ही अच्छा योग बना हुआ है। मंगल का योग बहुत ही शुभ है, लेकिन साथ में राहु है तो विशेष रूप से आपको ध्यान भी रखना अपने स्वास्थ्य का। क्रोध पर आपको नियंत्रण रखना है, क्रोध के कारण आपके कार्य बिगड़ सकते हैं। दूसरी जो राशि है वह है मिथुन राशि, जो बहुत ही भाग्यशाली लकी रहने वाली है। तीसरी kark rashi, चौथी है कन्या राशि, पांचवी है वृश्चिक राशि, धनु राशि छठवीं, सातवीं है मकर राशि, आठवीं जो राशि रहेगी वो रहेगी kumbh rashi और अगली जो राशि वह है मीन राशि। दोस्तों, श्रावण के महीने में ये राशियां बहुत ही अच्छी हैं, इनका योग बहुत ही अच्छा है।
मंगल का योग मेष, शुक्र का योग मिथुन में, साथ ही कर्क का सूर्य बुध और चंद्र, जिसे बहुत बड़ा शुभ योग माना जाता है। साथ ही शनि का मकर राशि में और गुरु का मीन राशि में होना बेहद ही शुभ स्थिति पैदा कर रहा है। तो ये राशियां सावन के महीने में बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। नियमित रूप से आप ये उपाय भी करें जो मैंने आपको बताए हैं, तो आपको विशेष लाभ मिलेगा और आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।